जहारखन के मुख्य मंत्री हेमन सोरेन ने प्रधान मंत्री मोदी से मिले हैं हेमन सोरेन दोबारा मुख्य मंत्री बनने के बाद उनकी प्रधान मंत्री से ये पहली मुलाकात है और जेल से रिहा होने के बाद भी प्रधानमंत्री मोदी के साथ उनकी ये पहली मुलाकात है जारखंग के मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने तीन साल बाद प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की है जिसकी तस्वीरें भी सामने आई है तीन साल बाद ये मुलाकात बेहद हमानी जा रही है हमारे सहयोगी मनीश कुमार हमें जादा जानकारी देंगे मनीश ये शिष्टा चार भेंट थी या क्या माईने निकाले जाएं इस मुलाकात के देखें निसित रूप से ये शिष्टा चार मुलाकात थी जैसा कि हेमन्द सुरेन ने ट्वीट भी किया है लेकिन इसके अलग-अलग तरीके से इसके माइने निकाले जा रहे हैं सबसे पहली बात यह है कि प्रधानमंती नरेंद्र मोदी करीब तीन वर्षों के बाद हेमन्द सुरेन के मुलाकात के आग्रग को उन्होंने माना और उनसे मुलाकात करने के लिए तयार हुए लेकिन इसकी प्रिस्ट भूमी इस बात में है या इसका बैग्राउंड अगर आपको जानना हो तो इसका सबसे बड़ा कारण यही है जो जारकन मुक्ति मोर्चा के जो हेमन्द सुरेन के करीबी है उनका कहना है कि जिस प्रकार से जारकन उच न्याले ने ना केबल उन्हें जमानत दी बलकि उस जमानत के फैसलेप में उनके खिलाब जो मामले थे उसे एक तरह से निरस्ट कर दिया जिससे कि आप कह सकते हैं कि आज एक जारकन की राजनिती में हेमन्द सुरेन एक हाई मोरल ग्राउंड लेके चल रहे हैं और उनका मनोबल काफी बढ़ा हुआ है और उनके बिरोधी भी कहीं न कहीं एक तरह से पस्ट दिख रहे हैं वही एक बड़ा कारण है जो फैसला है जारकन हाई कोट का अगर किवल उन्हें जमानत मिली होती उनके खिलाप अगर मामले वैसे ही चल रहा होता तो साइद वैसी परिस्तिती वैसी राजनितिक सक्ति उन्हें नहीं मिली होती तो यह आप कह सकते हैं कि बदली हुई परिस्तिती में खास कर जार्खन उचिन्याले के फैसले के बाद वैसी परिस्तितियां बनी है जिसके कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज की तारीक में हेमन सोरेन स वो एक लंबे वक्त तक जेल में रहे उसके बाद जमानत पर रिहा हुए हैं जिसके बाद एक बाद फिर से जार खंड के मुख्य मंत्री चुने गए और अब तीन साल के बाद उन्होंने प्रधान मंत्री मोधी के साथ शिश्टा चार भेंड के